Hey everybody, मैं हूं प्रांजल और आप देख रहे हैं Practico Learning. अक्सर ऐसा माना जाता है कि evidenceact बहुत टफ है, इसकी लैंग्वेज बहुत टेक्निकल है, तो मैं आपके लिए एक सिंप्लीफाइड वर्जन लेके आई हूँ, एक lecture सीरीज़ लेके आई हूँ जिसमें कि हम बहुत ही आसान तरीके से evidenceact डिस्कस करेंगे। तो ताकि आप कोई वीडियो या अपडेट मिस ना करें, इसलिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। सबसे पहले कुछ बेसिक्स देख लेते हैं। Indian Evidence Act enact किया गया था, जिस दिन बना था वो डेट है fifteenth March eighteen seventy two. जिस दिन से ये एक्ट फोर्स में आया है, इफेक्ट में आया है, वो था फर्स्ट सितंबर eighteen seventy two. इस एक्ट में सेक्शंस वन से लेके वन सिक्सटी सेवन तक हैं, जिन्हें कि इलेवन चैप्टर्स और थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। इसमें एक शेड्यूल भी हुआ करता था जिसे कि अब रिपील कर दिया गया है। स्टार्ट करने से पहले ये देखते हैं कि एविडेंस लॉ का इम्पोर्टेंस क्या है, इसे क्यों पढ़ते हैं। तो जब भी कोर्ट के सामने कोई केस आता है तो उसमें डिस्प्यूट तो होता ही है। अब जो दोनों पार्टीज होती हैं वो अलग अलग क्लेम करती हैं, अलग अलग फैक्ट सामने रखती हैं। कोर्ट उन फैक्ट के बेसिस पे सच का पता लगाते हैं और इन्हें हम आम भाषा में एविडेंस कहते हैं। तो अगर एविडेंस पर कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं होगा, कोई उसके रूल्स नहीं होंगे, तो पार्टीज तो कुछ भी पेश कर सकती हैं, जिससे कि कोर्ट का टाइम वेस्ट होगा और अल्टीमेटली केस कभी डिसाइड भी नहीं हो पाएगा। तो इससे बचने के लिए evidenceact कुछ रूल्स प्रोवाइड करता है कि कौन कौन से एविडेंस कोर्ट में पेश किए जा सकते हैं और कौन कौन से एविडेंस कोर्ट में पेश नहीं किए जा सकते हैं, कौन से एविडेंस की वैल्यू ज़्यादा होगी और कौन से एविडेंस की वैल्यू कम होगी। तो क्योंकि evidenceact एक सेट ऑफ रूल्स या गाइडलाइंस प्रोवाइड करता है, इसलिए ये एक प्रोसीजरल लॉ है। आज हम डिस्कस करेंगे पार्ट वन का chapter one preliminary, section one और section three. Section two repeal हो गया है, इसलिए उसे हम डिस्कस नहीं करेंगे। तो Section वन जैसा कि आप जानते ही हैं होता है शॉर्ट टाइटल, एक्सटेंट और कमेंसमेंट। इस एक्ट का नाम है Indian Evidence Act eighteen seventy two और इसका कमेंसमेंट डेट हम जान ही चुके हैं, that is first of September eighteen seventy two. अब जानते हैं इस एक्ट का एक्सटेंट क्या है, ये कहाँ कहाँ पर एप्लीकेबल है। उसे हम डिवाइड कर सकते हैं दो पार्ट्स में, नंबर वन टेरिटोरियल और नंबर टू प्रोसीडिंग्स या फिर कोर्ट। तो टेरिटोरियल में आएगा कि evidenceact कौन सी कौन सी जगह पर एप्लीकेबल है। तो ये एप्लीकेबल है होल ऑफ इंडिया, पूरे इंडिया पर ये एप्लीकेबल है। Jammu and Kashmir reorganisation act two thousand nineteen के बाद से ये होल ऑफ इंडिया पर एप्लीकेबल है। अदरवाइज इसके पहले जम्मू एंड कश्मीर पर ये एक्ट अप्लाई नहीं होता था, पर अब होता है।
सेकेंड पार्ट आता है कि कौन सी कौन सी प्रोसीडिंग्स या फिर कौन से कौन से कोर्ट में evidenceact अप्लाई हो सकता है। तो सबसे पहले evidenceact एप्लीकेबल है इन ऑल जुडिशियल प्रोसीडिंग्स। सारी जुडिशियल प्रोसीडिंग्स जो कि कोर्ट में होती है उन सब पर ही एप्लीकेबल है। कोर्ट में इंक्लूडेड है कोर्ट मार्शल। ये एक्सप्रेसली लिखा हुआ है एक्ट के सेक्शन नंबर वन में that court includes court martial, लेकिन उसमें वो कोर्ट मार्शल नहीं आएंगे जो कि army act, naval discipline act, Indian navy discipline act या फिर एयरफोर्स एक्ट में कॉन्स्टिट्यूट किए गए हैं। इसके अलावा सारे कोर्ट्स और सारे कोर्ट मार्शल पर evidenceact एप्लीकेबल होगा। evidenceact एप्लीकेबल नहीं होगा इन दो चीज़ों पर, that is affidavit जो कि प्रेजेंट किया गया है बिफोर एनी कोर्ट और एनी ऑफिसर, और secondly proceeding before arbitrator. Arbitrator के सामने जो भी प्रोसीडिंग्स होती है उन पर भी evidenceact एप्लीकेबल नहीं होगा। तो ये थे इस एक्ट का एक्सटेंट और एप्लीकेबिलिटी। आगे चलते हैं। सेक्शन टू रिपील हो गया है इसलिए उसे हम नहीं पढ़ेंगे। नेक्स्ट आता है Interpretation Clause सेक्शन थ्री में। उसमें कुछ डेफिनेशंस दी गई हैं और कुछ टर्म्स बताई गई हैं कि किस तरीके से इस एक्ट के रेफरेंस में उन्हें इंटरप्रेट किया जाएगा, उन्हें पढ़ा जाएगा। सबसे पहली टर्म है कोर्ट। तो कोर्ट में इंक्लूड होता है सारे जजेस, सारे मैजिस्ट्रेट्स, ऑल जजेस, ऑल मैजिस्ट्रेट्स और ऑल पर्सन्स, वो सारे पर्सन्स जो कि लीगली ऑथोराइज्ड हैं एविडेंस लेने के लिए। लेकिन इसमें एक पर्सन शामिल नहीं होगा और वो है आर्बिट्रेटर। आर्बिट्रेटर ऑथोराइज्ड है लीगली एविडेंस लेने के लिए, लेकिन फिर भी Indian Evidence Act eighteen seventy two के पर्पज से आर्बिट्रेटर को हम कोर्ट नहीं मानेंगे। नेक्स्ट डेफिनेशन आती है फैक्ट की। Fact means and includes. Means and includes का मतलब होता है कि इस एक्ट के पर्पज से जो डेफिनेशन दी गई है ये कंप्लीट है, ये पूरी है, इसके अलावा कुछ भी डेफिनेशन में इंक्लूड नहीं किया जाएगा और जो डेफिनेशन में लिखा है उसके अलावा कोई भी चीज़ है तो उसे फैक्ट नहीं माना जाएगा। ये डेफिनेशन भी दो पार्ट्स में है। सबसे पहला पार्ट में आता है कोई भी चीज़, एनीथिंग, कोई भी वस्तु हो सकती है या कोई भी चीज़ हो सकती है, anything, any state of things, जो चीज़ें हैं, जो वस्तुएं हैं, उनकी अवस्था क्या है, उनकी कंडीशन क्या है, उनकी पोजीशन क्या है, वो चीज़ें, या फिर चीज़ों का संबंध, रिलेशन ऑफ थिंग्स, आपस में वो कैसे कनेक्टेड है, उनका क्या रिलेशन है, और जिन्हें हम हमारे सेंसेस से परसीव कर सकते हैं, जिन्हें हम हमारे सेंसेस यूज़ करके फील कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। सेंसेस यानी कौन से, हमारे जो पांच सेंसेस होते हैं, that is Vision, hearing, smell, taste and touch. तो कोई भी चीज़ स्टेट ऑफ तो कोई भी चीज़ें स्टेट ऑफ थिंग्स या फिर रिलेशन ऑफ थिंग्स जो कि हम हमारे पांच सेंसेस यूज़ करके महसूस कर सकते हैं, वो होता है फैक्ट, और इन्हें हम कहते हैं फिजिकल फैक्ट। एग्जाम्पल के लिए मेरे हाथ में एक पेन है तो ये एक फैक्ट है। मेरे सामने टेबल पर एक बुक रखी हुई है तो ये एक फैक्ट है। मेरे रूम के एक कोने में एक अलमारी है, ये एक फैक्ट है, क्योंकि ये सब चीज़ें बता रही हैं कि कोई सी चीज़ है, उनकी कंडीशन क्या है, तो ये सब चीज़ें एक फैक्ट है। अगर आप इलास्ट्रेशंस में देखेंगे बेयर एक्ट में, तो इलास्ट्रेशन नंबर ए, बी और सी एग्जाम्पल्स हैं फिजिकल फैक्ट के। नेक्स्ट देखते हैं फैक्ट में और क्या होता है। सेकेंड पार्ट है डेफिनेशन का मेंटल कंडीशन, जिससे कि कोई पर्सन कॉन्शियस है, कोई भी मेंटल कंडीशन। फॉर एग्जाम्पल, आज मैं बहुत खुश हूँ और ये बात मुझे पता है कि मैं खुश हूँ, तो मैं इस अवस्था से, इस मेंटल कंडीशन से कॉन्शियस हूँ, तो ये तो मेरा खुश होना भी एक फैक्ट है। इस तरह के फैक्ट्स को हम कहते हैं साइकोलॉजिकल फैक्ट, और इलास्ट्रेशंस में इलास्ट्रेशन डी और ई होंगे आपके साइकोलॉजिकल फैक्ट के एग्जाम्पल्स। तो डेफिनेशन हमें ये बताती है कि फैक्ट दो टाइप्स के होते हैं, that is physical fact and psychological fact. आगे चलते हैं नेक्स्ट डेफिनेशन पे, जो कि है रेलेवेंट। इस एक्ट में रेलेवेंट का डेफिनेशन नहीं बताया है, लेकिन ये बताया है कि एक फैक्ट किसी दूसरे फैक्ट से रेलेवेंट कैसे होता है। एक फैक्ट दूसरे फैक्ट से रेलेवेंट तब माना जाता है जबकि वो सेक्शन फाइव से लेके fifty five of Indian Evidence Act से कनेक्टेड हो। जो रूल्स इन सेक्शंस में दिए हुए हैं, जब कोई दो फैक्ट्स आपस में उन रूल्स के अकॉर्डिंग कनेक्ट होते हैं तो उसे हम रेलेवेंट कहते हैं। नेक्स्ट डेफिनेशन आती है फैक्ट्स इन इशू की। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये बहुत बार एग्जाम्स में पूछी भी जाती हैं। तो facts in issue means and includes, यानी फिर से ये डेफिनेशन कंप्लीट है और इस एक्ट के पर्पज़ के लिए यही डेफिनेशन मान्य होगी। तो फैक्ट्स इन इशू होते हैं कोई भी फैक्ट, एनी फैक्ट जो कि खुद से या फिर in connection with other fact, किसी दूसरे फैक्ट के साथ कनेक्शन बना के किसी भी सूट या प्रोसीडिंग में अराइज होने वाली किसी राइट, लाइबिलिटी या डिसेबिलिटी का एग्जिस्टेंस, नॉन एग्जिस्टेंस, नेचर या एक्सटेंट को असर्ट या फिर डिनाई करते हैं, वो होते हैं फैक्ट्स इन इशू।
अगर इजी लैंग्वेज में समझें तो ऐसे फैक्ट्स जिन्हें किसी भी सूट या प्रोसीडिंग में एक पार्टी क्लेम करती है और दूसरी पार्टी रिफ्यूज़ करती है या डिनाई करती है, वो होते हैं फैक्ट इन इशू। जिस फैक्ट को क्लेम या रिफ्यूज़ किया गया है वो कोई भी राइट, लाइबिलिटी या डिसेबिलिटी हो सकती है और उनका एग्जिस्टेंस, नॉन एग्जिस्टेंस, नेचर या एक्सटेंट असर्ट किया गया है या फिर डिनाई किया गया है, वही होता है फैक्ट्स इन इशू। याद रखने के लिए आप कह सकते हैं कि जो मैटर डिस्प्यूट में है, जिस मैटर को लेकर डिस्प्यूट हुआ है, वही है फैक्ट इन इशू। एग्जाम्पल दिया गया है, उसे देखते हैं। ए पर आरोप लगा है कि उसने बी का मर्डर किया है। A is accused of the murder of B. तो इस सिचुएशन में क्या क्या फैक्ट्स इन इशू हो सकते हैं? सबसे पहले तो फैक्ट इन इशू यही हो सकता है कि ए ने ही बी की मृत्यु कारित की है, ए ने ही बी को मारा है, उसका मर्डर किया है। सेकेंडली, ए ने किसी इंटेंशन के साथ में, किसी मोटिव के साथ में बी को मारा है, उसकी डेथ कॉज की है। थर्डली, ऐसा भी हो सकता है कि बी ने ए को कुछ ग्रेव और सडन प्रोवोकेशन दिया हो। फॉर एग्जाम्पल, बी ने ए को कुछ बहुत ज़्यादा उल्टा सीधा बोल दिया या फिर कुछ गाली गलौज कर दिया, फिर बहुत कुछ ऑब्जेक्शनेबल बोल दिया, जिससे कि ए को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया और उस गुस्से के चलते उसने बी का मर्डर कर दिया। तो ये भी एक फैक्ट है और इस फैक्ट को भी हम कोर्ट में कंसिडर करेंगे as a fact in issue. एक और फैक्ट ये हो सकता है कि जिस समय ए ने बी को मारा उस समय वो अनसाउंडनेस ऑफ माइंड की वजह से उसके लिए उसका नेचर जानने के लिए केपेबल नहीं था, वो अनसाउंड माइंड का था उस पॉइंट ऑफ टाइम पे, और वो ये नहीं समझ पाया कि जो वो करने जा रहा है उससे बी की मृत्यु हो सकती है, बी की डेथ हो सकती है। तो इसलिए ये भी यहाँ पे एक फैक्ट इन इशू होगा। नेक्स्ट डेफिनेशन आती है डॉक्यूमेंट की। जनरली हम क्या समझते हैं कि अगर किसी पेपर पे कुछ लिखा हुआ है तो वो डॉक्यूमेंट है, लेकिन evidenceact में एक बहुत ही वाइड और बहुत ही ब्रॉड डेफिनेशन दी है डॉक्यूमेंट की। आइए देखते हैं वो क्या है। तो डॉक्यूमेंट का मतलब होता है कोई भी मैटर, कोई भी सब्जेक्ट, कोई भी बात जो कि एक्सप्रेस करी गई है या फिर डिस्क्राइब करी गई है किसी भी सब्सटेंस के ऊपर। किस तरीके से? लेटर्स यूज़ करके, फिगर्स यूज़ करके, मार्क्स यूज़ करके या फिर इन तीनों का कोई कॉम्बिनेशन यूज़ करके। और एक्सप्रेस या डिस्क्राइब करने का जो पर्पज़ है, ऐसा क्यों किया गया है, तो ऐसा इसलिए किया गया है ताकि वो जो मैटर है, वो जो सब्जेक्ट है, वो जो बात है, उसे हम रिकॉर्ड कर सकें। वो होता है डॉक्यूमेंट। तो अगर किसी भी चीज़ पर कुछ भी लिखा हुआ है या फिर कुछ भी मार्क बना हुआ है तो वो होता है डॉक्यूमेंट। ये चीज़ कुछ भी हो सकती है, कोई पत्थर का टुकड़ा हो सकता है, कोई दीवार हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। अगर उस पर कुछ भी इम्प्रेशन है, कुछ भी चीज़ लिखी हुई है, चिन्हित की गई है, वो होता है डॉक्यूमेंट।
एग्जाम्पल्स देखते हैं इसके जो कि एक्ट में दिए गए हैं। सबसे पहला होता है a writing is a document. अगर कुछ लिखा हुआ है तो वो डॉक्यूमेंट है। अगर कुछ वर्ड्स को प्रिंट किया गया है, लिथोग्राफ किया गया है या फिर फोटोग्राफ किया गया है, जैसे कि मैंने एक पेपर पे कुछ लिखा, उसका मैंने फ़ोटो क्लिक किया और अपने किसी फ्रेंड को भेज दिया, तो वो जो फ़ोटो है वो भी एक डॉक्यूमेंट है। कोई मैप है या फिर कोई प्लान है वो भी डॉक्यूमेंट होता है। किसी मेटल प्लेट पर, किसी मेटल की प्लेट है या फिर कोई पत्थर है, उस पर कुछ इंस्क्रिप्शन है, उस पर कुछ गुदा हुआ है, उस पर कुछ कार्विंग करी हुई है, वो भी डॉक्यूमेंट है। एक कैरिकेचर यानी कि कार्टून, कार्टून्स होते हैं ना, वो भी डॉक्यूमेंट होते हैं। तो अगर किसी भी चीज़ पर कुछ भी इम्प्रेशन किया गया है, कुछ भी लिखा गया है किसी भी फॉर्म में, फिर वो लेटर्स हो, नंबर्स हो, वर्ड्स हो या फिर कुछ भी मार्क्स हो, तो उसे हम डॉक्यूमेंट मानेंगे for the purposes of evidence act. तो ये बहुत ही ब्रॉड डेफिनेशन उन्होंने कवर करी है डॉक्यूमेंट में इंक्लूड करने के लिए। नेक्स्ट डेफिनेशन आती है एविडेंस की। एविडेंस मीन्स एंड इंक्लूड्स, ये डेफिनेशन दो पार्ट में है, number one, number two. Part number one है वो सारे statements, evidence means and includes all statements जो कि किसी विटनेस ने किए हैं उन फैक्ट्स के लिए जो कि इंक्वायरी में है, with the permission of court या फिर for the requirement of court, वो सारे स्टेटमेंट्स होंगे एविडेंस। इन स्टेटमेंट्स को हम कहते हैं ओरल एविडेंस, जो कि हम डिस्कस करेंगे आगे जाके chapter number four of evidence act में। डेफिनेशन का नेक्स्ट पार्ट डील करता है डॉक्यूमेंट से। सारे documents, all documents including electronic records. Electronic records यानी जो भी किसी कंप्यूटर पर या फिर इंटरनेट पर या फिर मोबाइल फ़ोन पे किसी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस पर अगर कुछ लिखा हुआ है, कोई डॉक्यूमेंट है, तो वो भी डॉक्यूमेंट है और उसे भी हम एविडेंस मानेंगे for the purposes of this act. और ऐसा डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस किया गया है कोर्ट के इंस्पेक्शन के लिए, वो भी एविडेंस होगा। इसे हम कहेंगे डॉक्यूमेंट्री एविडेंस और ये आगे जाके हम डिस्कस करेंगे chapter number five of evidence act. तो बेसिकली इस एक्ट में एविडेंस का डेफिनेशन नहीं दिया है, लेकिन ये बताया है कि वो कौन कौन से तरीके हैं जिससे कि एविडेंस पेश किया जा सकता है। दो तरीके हैं, नंबर वन ओरल एविडेंस हो सकता है या फिर नंबर टू डॉक्यूमेंट्री एविडेंस हो सकता है। ये दो ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिनके थ्रू आप एविडेंस पेश कर सकते हो। ये बेसिकली एविडेंस का डेफिनेशन नहीं है, लेकिन वो मीडियम है, वो एक ज़रिया है जिससे आप एविडेंस पेश कर सकते हो। समझ में आया?
इसमें कुछ एक दो केसेस है वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अक्सर पूछा जाता है कि क्या F I R that is first information report, क्या वो एक एविडेंस है? तो ऐसा बोला है in C Magesh versus state of Karnataka के केस में कि एफ I R एक सब्सटैंशियल एविडेंस नहीं है, एक कंप्लीट एविडेंस नहीं है, लेकिन वो सपोर्टिव एविडेंस है, कोरोबोरेटिव एविडेंस है। किसी दूसरे फैक्ट को सपोर्ट करने के लिए एफ I R का यूज़ किया जा सकता है। एफ I R को कम्प्लीटली इग्नोर नहीं करना है, लेकिन वो अपने आप में कंप्लीट एविडेंस भी नहीं है। एक चीज़ और है कि क्या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू एविडेंस ले सकते हैं? जी हाँ, एविडेंस ले सकते हैं थ्रू वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। जैसा कि आप सभी जानते हैं, अभी इस पैंडेमिक के चलते सारी कोर्ट की प्रोसीडिंग्स वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू ही हो रही है, तो उसमें ऑब्वियसली कोर्ट एविडेंस तो ले ही रहा है, लेकिन इसका सबसे पहले अप्रूवल किया गया था in the case of state of Maharashtra versus doctor Praful B Desai. इस केस में सबसे पहले ये बताया गया था कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू भी एविडेंस लिए जा सकते हैं। एविडेंस के बहुत सारे टाइप्स होते हैं, एक होता है डायरेक्ट एविडेंस और एक होता है सर्कमस्टेंशियल एविडेंस, लेकिन उसे हम आने वाले अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे क्योंकि वो बहुत लेंदी हो जाएगा और वो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उस पर अलग से फोकस करना ज़्यादा बेटर होगा। अभी हम फिलहाल आगे बढ़ते हैं अगले डेफिनेशन पे। ये तीन डेफिनेशन एक जैसी है, इसको हम साथ में पढ़ेंगे, that is proved, disproved and not proved. तो कोई सा फैक्ट उसे हम कहेंगे कि वो प्रूव हो गया है, जबकि कोर्ट ऐसा मान ले कि वो एग्जिस्ट करता है, या फिर उसकी एग्जिस्टेंस के इतने ज़्यादा चांसेस हैं, इतनी ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है कि कोई अगर एक नॉर्मल प्रूडेंट मैन है जिसके पास सोचने समझने की शक्ति है, अगर कोई ऐसा इंसान है तो वो उस पर्टिकुलर सर्कमस्टांसेस में उस पर्टिकुलर फैक्ट के होने का, उस पर्टिकुलर फैक्ट के एग्जिस्टेंस को मान ले, उसको सपोज कर ले। ये होता है प्रूव्ड। इसका उल्टा होता है डिसप्रूव्ड। अगर कोई फैक्ट है उसे हमें डिस्प्रूव करना है तो उसका मतलब ये होगा कि कोर्ट ने मान लिया है कि वो फैक्ट एग्जिस्ट नहीं करता, वो फैक्ट एग्जिस्टेंस में ही नहीं है। और अगर कोर्ट की जगह पे कोई नॉर्मल इंसान है जो कि अपने नॉर्मल सेंसेस यूज़ कर सकता है, कोई प्रूडेंट मैन है, वो भी ऐसा मान ले कि वो फैक्ट एग्जिस्ट नहीं करता, वो होता है डिसप्रूव्ड। और जो फैक्ट ना तो प्रूव हुआ ना ही डिस्प्रूव हुआ, वो होता है not proved. तो ऐसा कोई भी फैक्ट जिससे कोर्ट या एक नॉर्मल प्रूडेंट पर्सन मान ले कि वो एग्जिस्ट करता है, वो होता है प्रूव्ड। ऐसा कोई भी फैक्ट जिसे कोर्ट या एक नॉर्मल प्रूडेंट पर्सन मान ले कि वो एग्जिस्ट नहीं करता है, वो होता है डिसप्रूव्ड। और जो फैक्ट ना ही प्रूव हो पाया ना ही डिस्प्रूव हो पाया, वो हो गया not proved.
तो ये थी सारे डेफिनेशंस जो कि कवर की गई हैं section three interpretation clause of Indian Evidence Act eighteen seventy two. Chapter one में चार सेक्शंस हैं। सेक्शन नंबर फोर आता है प्रिजम्पशंस को लेके, उसे हम डिस्कस करेंगे अगले वीडियो में क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है और उस पर बहुत सारी अलग अलग चीज़ें हमें कवर करनी है और ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी भी हो गई है तो बेटर होगा कि उसे हम अगले वीडियो में कवर करें। तो अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप कोई अपडेट मिस ना करें। बने रहिएगा मेरे साथ Practico Learning पे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.